नमस्कार आप देख रहे हैं प्रगती मेड़या आज हम ऐसे केस के बारे में बात करेंगे जिससे पूरे बॉलीविट पर एक हंगाव वज़ गया था पूरे देश में हंगाव वज़ हो गया था कि एक व्यक्ति जो प्रशिद व्यक्ति है उसके बेटे पर भी ऐसा केस लग सकता है हाँ आप जान चुके होंगे हम बात कर रहे हैं आरेंड खान की 2 अक्टूबर 2021 केस इस दिन सारुप खान के बेटे आरेंड खान को ड्रग केस में क्रूस से अरेश्ट किया गया था यह सभी हम जानते हैं पर हम सभी यह भी जानते हैं कि भारत में जब भी कोई इमानदारी से काम करता है तो उसको दवाने का पूरा प्यास किया जाता है इसके इसको ऑफिसर समीर वानकडी की खिलाब भी माराश्ट के मंत्री नवाम मलिक द्वारा आरूप लगाए जा रहे हैं उन पर कई तरह के आरूप लगा जा रहे हैं समीर वानकडी पर कि उन्होंने रिश्वत खाई है या उन पर किसी तरह के दलित की भी आरूप लगाए जा रहे हैं माराश्ट के मत्री नवाम मलिक ने नार्कोटिक केंट्रोल व्यूरो मतलग कि NCB के बुंबई जॉनलर डारेक्टर समीर वानकडी पर आरूप लगाया है इसमें नवाम मलिक ने समीर वानकडी का निखा नामा जारी किया है नवाम मलिक ने लिखाया कि साल 2006 में 7 दिसंबर गुरुवात को रात आठ वजे समीर दावत वानकडी और सवानकुरिशी के बीच निखा हुआ था यह निखा बुंबई के अंधेरी के लोकनवाड़ा कॉंपलेस में हुआ था नवाम मलिक ने समीर वानकडी की जाती बर्च सर्टिवेट से जुड़े कई गंभी इंजाम भी लगाई है एनसीबी की नोकरी पाने के लिए वानकडी ने फरजी जाती प्रवाड़ा पत्र लगाया यह भी नवाब ने आरूप लगाया है इसमें नवाम में ने लिखा है कि समीर ने एक दलिक का हक चीन का एनसीबी की नोकरी पाई है नवाम मलिक ने कहा कि समीर वानकडी फरजी दस्तावित के आधार पर शेडूल पकाश्ट का सर्टिवेट बनवाया और उसके आधार पर IERS का पत्त हासिल किया ये कैसे हो सकता है कोई भी कल्द सर्टिवेट बनवा के IERS इतना बड़ा पत कैसे ले सकता है नवाम मलिक ने कहा कि उस दिन कुरूज पार्टी को लेकर मेरी जानकारी भी है कि उसमें अंतराश्ट्य ड्रक्स माफिया भी सामिल था उन्हों ने एक डाड़ी वाली का भी सक्स का जिक्र भी किया कहा कि उसकी जानकारी NCV को पहले से थी वह पहले त्यहार जिल में भी रह चुका है और वह ड्रक्स माफिया और कोई ने वह समीर वांखड़े का दोस्त है वाँ गजब है नवाम मलिक की ये आरोप सुनने में तो ऐसे लगते हैं कि वह समीर वांखड़े को हर तरह से बस गलत साबित करना चाहते हैं NCV नेता नवाम मलिक द्वाला NCV अधगारी समीर वांखड़े पर के जारे हमलों की बीच उनके पिता ग्यानदे वांखड़े सामने आ हैं उन्होंने मीडिया से कहा कि मैं पैदाईस हिंदू हूँ और हमारा हिंदू ही हमारा धर्म है मेरे दादा परदादा दलित हिंदू ते और मेरा बेटा मुश्लिम कहां से हो गया उनकी एक वीडियो हम लास्ट में देखेंगे औनोंने अपनी वीडियो में प्रेस कॉंफरेंस में क्या कहा है औनोंने कहा कि नवाम मलिक को कुछ भी बोलने से पहले सूचना चाहिए अद्गारे समी के पिता ग्यांदे वाकडे का यह बयान तब सामने आया जब वद्वार के को नवाम मलिक की और से समीर वांकडे के 2006 में हुए निका की तस्वीर सामने आया थी इस दौरा नवाम मलिक के आरफ लगाया कि समीर वांकडे एक मुश्लिम थे और उन्होंने अपना नाम चुका चुपाकर नोगरिप आई है यह गटना यह आरफ ऐसे साबित करते हैं कि हिंदुस्तान में जो भी बड़े अधिकारियों पर या बड़े अभिनेतां पर कोई इंजाम लगाएगा तो उसे किसी तरह से दवाने के कोशिस की जाएगी और उन पर जूटे इंजाम लगाए जाएगे इस जूटे इंजाम में कुछ ऐसे भी व्यक्ति सामिल हैं कुछ ऐसे भी रिपोर्टर सामिल हैं जिनका पूरे भारत में काफी नाम है लेकिन वो भी समीर वानकड़े को दवाने की जूटा साबित करने का पूरा प्यास कर ले लेकिन कुछ ऐसे भी लोग है 95% कुछ ऐसे भ हवर दीकने किलें